लेटेश अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए नविम्भाई महानगर पालिका को एक बार फिर उत्रिश्टा के लिए पुरस्कार हासिल हुआ है केंदर सरकार ने जल प्रबंधन में उत्रिश्टा के लिए नविम्भाई मनपा को वाटर प्लस मानांकन प्रदान किया है एन्हें मिमसी को यह मानांकन वैज्ञानिक तरीके से सिवरेज वाटर ट्रीटमेंट करने यानि बहतर अवयाव जल संशोधन और उसके पुनरुपयोग के लिए प्रदान किया गया है देखे रिपोर्ट स्वच्छता में नमबर वन का खिताब जीत चुकी नविमबई महानगर पालिका को केंदर सरकार ने ODF Water Plus मानांकन प्रदान किया है मनपा को यह मानांकन अवयो जल का संसोधन करने और उसका निरंतर उपयोग के लिए प्रदान किया गया है इस मानांकन के बाद नविमबई महानगर पालिका देश की ऐसी पहली महानगर पालिका बन गई है आज इस उपलब्धी को लेकर महानगर पालिकाने नईमबई में चित्ररथ दोडाया ताकि नागरिकों को इसकी जानकारी देकर सिवरेज वाटर को उपयोग के लिए प्रोचसाहित किया जा सके बेलापूर मुख्याला से या चित्ररथ सीवूड नेरूल वासी से होकर कोपर खेरने एरोली और दीघा तक घुमाया गया बीजेपी के जिला महामंत्री विजय घाटे ने इसके लिए मनपाधिकारियों और नागरिकों के सरानाकी जिनके प्रयासों से नविमबई को ओडियफ में वाटर प्लस मानंकन हासिल हुआ है पानी ये आने वाले समय का सबसे क्रिटिकल इशू इंटाइर वल्ड में होने वाला है जैसे आपका क्लाइमेट है वैसा ही पानी भी है आज के तारीख में वल्ड का टोटल पॉपुलेशन का रिक्वार्मेंट के इसाब से बहुत पानी का स्टॉक बढ़ा हुआ है इंडिया में टोटल वल्ड का 16% पॉपुलेशन इंडिया में है और ड्रिंकिंग वाटर जो वल्ड में अभी अवेलेबल है उसका 4% इंडिया में है आने वाले अगर समय में देखेंगे तो पॉपुलेशन जो 16% है वो बढ़ रहा है और 4% जो पानी है पीने लायर वो कम होते जा रहा है और ये आने वाले समय की सबसे बड़ी दुर्गती हो सकती है अगर इसके बारे में ठोस नियोजन ना किया जाए अब नियोजन का मतलब क्या होता है सप्लाइ सीटी को आने वाला पानी से लेके बाहर जाने वाला पानी यानि जो वेस्ट करके फेका जाता है पानी उसको मिनिमल वेस्टेज और उसकी कॉस्टिंग की रीकवरी उसके पीछे जो खर्जा किया हुआ है यह अगर टोटल परस्पेक्टिव में आगर देखेंगे तो आपको मालूम बढ़ेगा कि यह जो मानांकन लिया मिला आमको उसके पीछे नभी मुंबई के नागरिकों का बहुत बड़ा योगदान है लेकिन उससे भी बड़ा योगदान है वाटर डिपार्टमेंट में जो दिन-रात काम करते हैं एस्टीप प्लांट पर दिन-रात काम करते हैं और उनका ये योगदान आने वाले नसल के लिए दिया हुआ है तो सबसे पहले तो ओड़ी एफ मानांकन के लिए उनका सबका शुक्री आदा करना चाहिए है के लिए महानागर पालिका को साथ देना TV वन इंडिया